नमस्कार प्यारे साथियों, welcome to Current Affairs Booster season 2 session number 50। हमारी 60 सेशंस की यात्रा में आज हम हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं। ठोको ताली, बोलो संदीप सर जिंदाबाद। अरे भैया आप जिंदाबाद। 50 सेशन आपने हमारे साथ इतना एंजॉय किया, बहुत बहुत बधाइयां। शुरू करते हैं आज का काम। बाबा जी is back. बाबा जी कहते हैं laughter is not just the best medicine, in troubling times it is the only real medicine. तो बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि भैया जब मुसीबतों के पहाड़ पे पहाड़ टूट रहे हों तो आप हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए, क्योंकि अपनी Health मैनेज करने के लिए, अपना मानसिक संतुलन मैनेज करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप लाफ्टर का सहारा लें, क्योंकि तनाव तो बहुत है। 2020 तो मान लीजिए कि बिल्कुल ये तय करके आया है कि मैं जान ही ले लूंगा बच्चे की, लेकिन दोस्तों मानवता यहां तक पहुंची है। We humans know how to fight all kinds of pandemics, not just the viral ones. तो हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए और this to shall pass बोलते बोलते ये समय भी निकाल दीजिए। कैसा लगा मोटिवेशन बताइएगा, ताकि बाबा जी तक हम खबर पहुंचा दें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्यारे दोस्तों अगले 10 सेशन भी इतने ही अद्भुत होंगे। लेकिन यार ये खबर ने तो दिल ही तोड़ दिया। क्या कहती है खबर? खबर वही है जो हमने आपको 3 महीने पहले दे दी थी। अब आप याद कीजिए, पुराने सेशन सारे खोल के देखिए, फरवरी मार्च में जो हमारी बातें हो रही थी कि the way things are going even before the lockdown, और lockdown होते ही हमने एनालिसिस आपके सामने बात की थी। अब फाइनली ऑफिशियली सारे लोग बोल रहे हैं कि इकोनॉमी, पूरे साल भर की बात कर रहे हैं, एक क्वार्टर तो बर्बाद होना ही था, उसमें तो कोई, देखिए lockdown में तो होना ही है ना, वो तो हम भी समझते हैं। पूरे साल भर में 5% का इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्शन होगा, ये बोल रहे हैं। बहुत कम बता रहे हैं, सिर्फ 5% जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट कैसे हो सकता है? What are we talking about? अगर आपने अभी कोविड के इन्फेक्शंस का पूरा एक ग्राफ देखा है, मैं आज दिखाऊंगा आपको, तो you know very well it will be a few months before we get a handle on it. Plus HCQ is not really a medicine, वो भी WHO ने बोल ही दिया है। सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये अदालत ये फैसला सुनाती है कि इकोनॉमी जो है 5% से थोड़ा ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट होगी, मुझे ऐसा लगता है। अब ये खबर जो है बिल्कुल स्पष्ट है, तो मतलब अब साफ खुलकर एक्सपर्ट्स बोलने लग गए। तो क्रिसिल की वार्निंग है तो बहुत मायने रखती है। तो क्रिसिल क्या है भैया बता देना हमें। इनका कहना यह है कि आत्मनिर्भर भारत अभियान पैकेज वगैरह सब बहुत अच्छा है, लेकिन minimum 5% contraction is bound to happen. CRISIL का कहना 5% है। एसबीआई का जो इकोनॉमिक रिसर्च डिपार्टमेंट ईआरडी है उसने माइनस सिक्स पॉइंट एट परसेंट बोला है। मेरा पर्सनल एस्टीमेट है बिटवीन 10 टू 25% इतना कॉन्ट्रैक्शन होगा, कहीं भी हो सकता है, 10 से 25% के बीच में कहीं भी, depending on so many variables. तो मोटा मोटा ये है।
अब ये सभी को पता है, देखिए भारत सरकार को भी ये पता है, ऐसा तो है नहीं ना यार कि उनको ये चीजें पता नहीं, हमसे तो कहीं ज्यादा एक्चुअल डेटा उनके सामने है। अब भले ही वो रिलीज ना करें एक्चुअल डेटा, लेकिन है तो सही। तो ये चौथा Recession होगा दोस्तों, याद रखिएगा। 70 साल के भारत के रिपब्लिक के इतिहास में सबसे पहला 58 में आया था, अगला 66 में आया था, अगला 1980 में आया था। तो ये तीनों साल याद रखिएगा। इसमें न्यूज में लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिएगा, छप-, अट्ठावन में, छाछठ में और 1980 में। और याद रखिएगा हर बार कारण एक ही था, जो इस बार से बिल्कुल अलग है। मॉनसून बिगड़े, एग्रीकल्चर को शॉक लगा, वृहद इकोनॉमी पे शॉक गया और हमारा भट्टा बैठ गया। ये तीन बार ऐसा हुआ, 58, 66, 1980 में। समझ में आया ना आपको, एग्रीकल्चर शॉक की वजह से, क्योंकि मॉनसून बिगड़े थे। But 2020 is completely different. 2020 different ये है कि मॉनसून सही है, फूड ग्रेन प्रोडक्शन रिकॉर्ड है, हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन रिकॉर्ड लेवल पर है और बाकी सब बैठ रहा है, अकेला एग्रीकल्चर चल रहा है। इस साल एग्रीकल्चर हमको बचाएगा, मतलब जितना भी बचाएगा। पिछले तीनों Recession में एग्रीकल्चर ही डूबा था। तो ये स्ट्रक्चरली एकदम अलग Recession आया है भारत में। अब Recession शुरू हो चुका है दोस्तों, इस बात को स्वीकार करने में किसी को हर्ज नहीं होना चाहिए। तो ये है कहानी why this recession is very very different, क्योंकि ये एक मेडिकल Recession हम कह सकते हैं। बात समझ में आ गई आपको? तो हमारा पहला सवाल, compare and contrast the various recessions that have hit India in 70 years of the republic. और आप जानते ही हैं ना, भारत में टॉप 6 स्टेट्स में 60% जीडीपी बनता है और उनमें ज्यादातर रेड और ऑरेंज जोन में पड़े रहे 2 महीने। टॉप 10 स्टेट्स में तो 3/4 जीडीपी बनता है, अकेला महाराष्ट्र 16% जीडीपी देता है भाई। महाराष्ट्र तमिलनाडु मिला लो तो 1/4 है भारत का, ये दो राज्य मिलाकर समझ लीजिए क्या अनइक्वल ग्रोथ हुई है दादा। तो अगर ये सब है तो भारत सरकार से हमारी हाथ जोड़कर विनती है, जो पहले दिन से रही है सबकी, कि मालिक बचा लो। Individual citizens can not save the economy now. उनकी तो वेज ग्रोथ ही खत्म हो गई है, अब तो एम्प्लॉयमेंट ही खत्म हो रहा है। इंडस्ट्रीज इन्वेस्ट करेंगी नहीं। अरे जब पिछले साल कोविड नहीं था, 1.5 लाख करोड़ का कॉर्पोरेट टैक्स रिलीफ था, तब इन्वेस्ट नहीं किया। आप कोविड के समय करेंगे जब जॉब खत्म हो रहे हो, डिमांड का कोई चांस नहीं है। Only and only God, and after God, government of India, which is bigger than God, can save our economy. कैसे सेव करेगी, ये सारी बातों पर पहले हमने चर्चा की और आज इकोनॉमिक टाइम्स का फ्रंट पेज है। केवल भारत सरकार के पास वो सोवरेन अथॉरिटी है कि वो जो चाहे कर सकती है, और हम सिर्फ इतना चाह रहे हैं कि भैया पैसा लोगों के जेब में पहुंचाओ, क्योंकि अगर डिमांड कोलैप्स जिस तरह से चल रहा है चलता रहा तो 60 से 65% पीएफसीई है भारत का, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वही कोलैप्स हो जाएगा। तो जीडीपी बनेगा कहां से? और वो कोलैप्स होता दिखेगा तो जो 25% इन्वेस्टमेंट वाला रहता है हमारे 100% में से, कंपनीज बोलेंगी छोड़ो यार एक साल रुको, हमने ही कोई शहीद होने का ठेका थोड़ी लिया है, हर कंपनी ये सोचेगी। तो 90% जीडीपी में ग्रोथ होना ही नहीं है। This is the very very simple logic. तो भारत सरकार के लिए बहुत सारे सजेशंस हैं, फिस्कल प्रूडेंस को छोड़िए, फिस्कल डेफिसिट को छोड़िए, आप तो आगे बढ़िए, 9 टू 10% ऑफ जीडीपी तक डेट मोनेटाइजेशन कर करके कर करके आप तो पैसा खर्च करना शुरू कीजिए, इनकम ट्रांसफर दीजिए। अरे भाई भारत में 25 करोड़ हाउस होल्ड हैं, बॉटम 50-60% जो सबसे गरीब हैं, हालात कितने खराब है दोस्तों। श्रमिक स्पेशल ट्रेनों में क्या चल रहा है, रोज रिपोर्टें आ रही हैं, 40 ट्रेनें गलत जगह पहुंच गई, सरकार ने उसका खंडन कर दिया आप, लेकिन यार गलत जगह पहुंची तो पहुंची ना। उसके बाद लोग मर रहे हैं ट्रेनों में। वो औरत का वीडियो आया और उसका छोटा बच्चा उसको जगाने की कोशिश कर रहा है, वो मर गई 4 दिन से खाना पानी। क्या हो क्या रहा है? मतलब कहीं ना कहीं अब तो सरकार आप डेट मोनेटाइजेशन कीजिए और लोगों को पैसा दीजिए, क्योंकि लोग तो मर रहे हैं अब, मतलब ऐसे इकोनॉमी कैसे पुश होगी? तो wage support, infrastructure spend, buying even larger scale of NBFC and bank assets, यानी कि बॉन्ड और बाइंग ऑफ कॉर्पोरेट बॉन्ड। तो इस प्रकार से सरकार बहुत कुछ कर सकती है। ये एक समराइज आपके सामने इन्फोग्राफिक बहुत अच्छा है। देखिए बेसिकली सरकार का डर बहुत जायज है, हम समझ सकते हैं। In the place of the prime minister if we put ourselves we can understand his problem. Debt to GDP बढ़ता हुआ दिख रहा है, आज 70-72% उनको दिख रहा है कि एक साल दो साल में 80% हो जाएगा अगर हमने अभी डेफिसिट मोनेटाइजेशन किया तो। लेकिन नॉमिनल जीडीपी ग्रोथ भी तो होगी ना, जिससे आप पेबैक भी तो कर पाएंगे ना। अभी तो ऐसा है कि बिल्कुल पूरा का पूरा ही सिंक हो जाएगा। तो डेट जीडीपी आप रोक लेंगे, लेकिन नॉमिनल ग्रोथ ही क्रैश हो गई तो फिर इकोनॉमी ही क्रैश हो जाएगी। तो ये एक बिल्कुल चॉइस 0 और 1 के बीच में है। अब सरकार क्या करेगी ये तो एक साल में सब समझ में आएगा। तो मेरा दूसरा सवाल नोट करेंगे, Why is it said that it is only the government of India which can now save the Indian economy? दोस्तों एक बात समझिएगा, हो सकता है आप इन विचारों से सहमत ना हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपके ऑल्टरनेटिव जो पर्सपेक्टिव है वो हमारे साथ शेयर कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। तपस्या का जो सेशन नंबर 49 आज रिलीज होना था वो कल रिलीज होगा भैया गुरुवार को। उसमें मैं चाइना, नेपाल, इंडिया कवर कर रहा हूं इन डेप्थ, बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। कल जो तपस्या का सेशन 49 आएगा, do not miss, A to Z सारे इश्यूज तकनीकी रूप से मैं आपको बता दूंगा। काफी अच्छा सेशन बन रहा है। डब्ल्यू एच ओ ने फाइनली HCQ के ट्रायल पर पॉज लगा दिया। ये हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन का तो ऐसा पूरा अपने आप में एक महाभारत कथा चल रही है, कभी Trump कुछ कहते हैं, कभी कोई कुछ कहता है, लेकिन फाइनली डब्ल्यू एच ओ कहता है that we are no longer convinced about HCQ trials. एक लैंसेट नाम का जो इनका मेडिकल बहुत बड़ा जर्नल होता है, दुनिया का नंबर 1 है, उसने कहा कि हार्ट के रिदम्स को बिगाड़ने का काम करता है भैया ये HCQ. तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या कि बहुत से लोगों को जिनको हार्ट प्रॉब्लम डायग्नोस्ड है उससे बड़ी प्रॉब्लम बहुत से लोग जिनको हार्ट प्रॉब्लम अनडायग्नोज्ड है, वो बीमारी तो वहां जाके मारेगी, इसलिए मौतों का, मोर्टेलिटी का रेट बढ़ जाएगा। तो डब्ल्यू एच ओ घबरा गया है। लेकिन अभी भारत में एक बहुत डेंजरस स्टेप ऑलरेडी ले लिया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ Health ने HCQ को prophylactic purpose for asymptomatic health care worker allow कर दिया है। प्रोफाइलेक्टिक यानी आप एडवांस में देते हैं ताकि बीमारी ही ना आए। एसिम्टोमेटिक का मतलब होता है कि जिनमें अभी तक लक्षण नहीं आए हैं। तो शायद मिनिस्ट्री ऑफ Health भी अपना ये पूरा का पूरा वापस ले सकती है। मीनवाइल अभी आज खबर मुझे मिली कि गुजरात के कुछ शहरों में पंचगव्य नाम का एक नया आयुर्वेदिक वो बना रहे हैं, जिसमें कुछ पांच अलग-अलग एलिमेंट करके वो देने वाले लोगों को टेस्ट करने के लिए। तो भैया सावधानी से करना या दादा दो भी करो, क्योंकि इसमें क्या है, इंसानी जीवन दांव पे लगे हुए हैं भाई। प्रेसिडेंट Trump तो खुल के बोल चुके हैं कि मैं तो HCQ खा रहा हूं क्योंकि मुझे तो पता है दवा अच्छी है। Trump साहब तो भैया आज ये भी बोल चुके हैं कि भारत और चीन के बीच में मध्यस्थता कराने को तैयार बैठा हूं, आप बस बोलिए and I am there to help you out. यही बात उन्होंने डोकलम के समय भी कही थी, यही बात उन्होंने भारत पाकिस्तान के समय, पुलवामा बालाकोट के समय भी कही थी, यही बात वो आज जो हम जानते हैं कि ईस्टर्न लद्दाख सेक्टर में जो कि पोंगांग सो लेक में वो एट फिंगर के बीच में झगड़ा चल रहा है और सिक्किम में नाकुला के वहां जो झगड़ा चल रहा है उसमें वो बोल रहे हैं कि हम आपकी मदद करने को तैयार हैं। मेरे को तो यहां तक डर है कि कल को बोलेंगे भारत नेपाल के बीच भी मैं तैयार हूं करने को। Trump साहब ऐसा मत बोलना यार, मतलब बहुत बेइज्जती हो जाएगी यार सर आपकी। मत बोलना भारत नेपाल दोस्त है, हम सब सुलझा लेंगे यार, ऐसा कोई टेंशन नहीं है काला पानी का सर, हम सुलझा लेंगे। मैं कल पढ़ाऊंगा दोस्तों, तब में मिस मत कीजिएगा, बहुत मजा आएगा आपको। तो मेरा अगला सवाल नोट करें, Why is WHO recommending is why is WHO not recommending a direct use of HCQ for managing COVID? तो अब भारत में क्या स्थिति है और दुनिया में क्या स्थिति है, by the way New York Times का कवर पेज आ रहे हैं उसके ऊपर ध्यान से देखेंगे, coronavirus epidemic in India. तो भारत में जो coronavirus की महामारी फैली है, अब उसमें आप चार्ट देख लीजिए कि ग्रोथ का पैटर्न क्या चल रहा है। अब ये बड़े दुख की बात है दोस्तों, आपने हमने सबने इतने बलिदान देकर, और हमसे ज्यादा तो माइग्रेंट वर्कर, उनकी तो जिंदगी बलिदान हो गई यार कईयों की। आपने हमने इतने बलिदान देकर साठ दिनों तक खुद को घर में कैद रखा। मेरे शहर में तो सारी दुकानें आज भी पूरी तरह से बंद है भैया, और शायद आगे भी अभी बहुत दिनों तक रहने वाली हैं। तो ये तो बलिदान ही है, लोगों की पूरी आजीविकाएं खत्म हो रही हैं। उसके बाद भी as we are slowly moving out of these lockdown, the cases are steadily rising. तो साठ दिनों में बेसिकली हमें public health infrastructure upgradation, massive testing scaling upgradation and contact tracing upgradation कर लेना चाहिए था। सरकारों ने कोशिश भी की है, लेकिन जिस स्केल तक होना था वो तो कहीं से कहीं हुआ ही नहीं है। इसका मतलब ये थोड़ा लंबा जाएगा। तो अभी ये ट्रेंड ऊपर की तरफ है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने हजार लोगों के नाम छापे जो मर गए अमेरिका में, एक लाख से ज्यादा मर चुके हैं, उनमें से हजार के फ्रंट पेज पे छापे और नीचे डोनाल्ड Trump को गोल्फ खेल के दिखाया है उन लाशों के ऊपर।
एक तरह से ये पिक्चर अपने आप में बहुत बड़ी दर्द भरी दास्तान है, लेकिन बड़ा रिमार्केबल है। दोस्तों, भारत और विश्व के अन्य देशों में जहां चीजें अभी क्या चल रही हैं, देखिए फ्लैटनिंग ऑफ कर्व कहीं-कहीं दिख रहा है, लेकिन ब्राजील, इंडिया, साउथ अफ्रीका की ट्रेजेक्टरी देखिए, फ्लैटनिंग तो अभी छोड़िए, बहुत दूर की बात लग रही है। तो ये लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है whether we have flatten the curve और not. All Indians are together, we are all together in this, but ultimately data भी तो कुछ अब कहानी हमें बताए भैया। तो थोड़ी सी लंबी लड़ाई है और इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं दिसंबर 2021 तक के लिए खुद को तैयार रखें। जय कोरोना माता की। लो बेटा प्रसाद ले लो और लाइक और शेयर का बटन दबा दो, ये उन्हीं के लिए केवल। याद रखिएगा दोस्तों, go corona go, no corona no, corona शांत हो, रोज बोलना जरूरी है। हम 137 करोड़ लोग अपनी कलेक्टिव सबकॉन्शियस will say अगर एक साथ बोलेंगे go corona go, no corona no, corona शांत हो, coronavirus शर्मा के भारत छोड़ के भाग सकता। वो तो अब सब एक साथ बोल नहीं रहे तो कोई क्या करे। दोस्तों, दिसंबर 2021 तक खुद को बचा लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, छोटी-छोटी बातें हैं, लेकिन अगर नहीं किया तो आप असुरक्षित तो मैं असुरक्षित। बहुत सिंपल फंडा, बोर कर दिया मैंने आपको बोल बोल के। मेरा अगला सवाल नोट करें। Why is it that as India is moving towards the lockdown, we are seeing an increasing rate of cases? प्यारे साथियों, अ ब्रेक फ्रॉम पोल्यूशन, लेकिन हर बुरी चीज में अच्छी चीज छुपी होती है, हर घने से घने बादल में एक सिल्वर लाइनिंग होती है, यस और no? COVID-19 global lockdown were good for reduction of carbon dioxide emission, और हमारे शहरों में जो कि दुनिया के सबसे पॉल्यूटेड शहरों में से हैं, कोविड के पहले की स्थिति है, टॉप 15 सबसे बेकार पॉल्यूटेड शहरों में 13 शहर हमारे हैं। ये हमारे नेशनल डिबेट का हिस्सा ही नहीं है, मतलब लोगों को फर्क ही नहीं पड़ता कि अंदर जहर जा रहा है तो जाए, पीएम 2.5, पीएम 10.0 और पीएम 1.0 भी, जो कि डेथ वारंटी होता है। लेकिन कोविड ने बहुत हद तक चीजों को कम किया। अब जैसे जैसे रिलैक्सेशन आ रहा है तो चीजें फिर से नॉर्मल, सो कॉल्ड नॉर्मल होती जा रही हैं। Dear friends, one message is very very clear. As soon as we are out of all this pandemic, we have to focus on 2030 and climate change, क्योंकि क्लाइमेट चेंज की घड़ी तो टिकटॉक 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 वो तो चलती चली जा रही है, रुक नहीं रही भैया किसी के लिए। तो हमारा अगला सवाल नोट करें, what are the essential 3 steps humanity needs to urgently take after the pandemic to battle climate change? जरूर बताइएगा साथियों। About symptoms and the ability to infect, एक और बहुत ही बढ़िया इन्फोग्राफिक है। अब क्या हुआ है दोस्तों, 3 से 4 महीने हो गए इस महामारी को, तो अलग-अलग तरह के देशों में अलग-अलग तरह के रिसर्चर्स ने हर एंगल से ठोक पीट के डेटा को स्टडी किया है, तो अब बड़ा सॉलिड डेटा सामने आ रहा है। तो क्या है, हम इस चक्रव्यूह में घुसे हुए हैं, और अब हम अंदर लड़ रहे हैं आग के बीच में, क्या होगा जैसे जैसे एक एक हफ्ता गुजरता जा रहा है तो are not clear होता जा रहा है, वैक्सीन की परिस्थिति क्लियर हो रही है। और जो लोग पहले सोचते थे वैक्सीन तो कल सुबह आएगी कुरियर से, अमेजन से, उनको भी अब ये समझ में आ रहा है कि अगर 40 साल में एचआईवी की वैक्सीन नहीं आई तो कोविड की वैक्सीन आने में 40 हफ्ते का टाइम तो देना ही पड़ेगा, नहीं तो 80 हफ्तों का टाइम तो देना ही पड़ेगा। तो अब सब लोग बड़े सेंसिबल हो गए हैं, एक्सपर्ट्स को सुनने भी लग गए हैं, which is a very good thing. प्यारे दोस्तों, ये रिसर्च साउथ ईस्ट एशिया की है, वेरी टेक्निकल रिसर्च, लेकिन मैं उसको सरल भाषा में बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। Most COVID patients passed on the infections to others when they were asymptomatic. जब लक्षण नहीं थे तब व्यक्ति ने सबसे ज्यादा वायरस फैलाया। कैसे फैलाया? एरोसोल से फैलाया, छींक से फैलाया, हाथों से फैलाया, हर तरह से शरीर से निकले फ्लूइड से फैलाया। आपको पता है ना, यूरिन और आपके मल मूत्र से, यूरिन और फीसिस से भी coronavirus जाता है सीवेज में। I hope you know that, उस पर हमने बात की थी। Now the point to be made here is, 1 week after showing symptoms, the infectivity reduced drastically. अब यह पता चला कि किसी व्यक्ति में कोविड के सिम्टम आए, उसके 7 दिन बाद उसकी दूसरों को प्रभावित करने की, संक्रमित करने की क्षमता बहुत तेजी से कम हो गई। समझ में आया? तो ये जो चार्ट आप पहला वाला देख रहे हैं, बार ग्राफ, एक तरह से बेल कर्व ही है, हालांकि बहुत स्क्यूड है। वो ये बताता है कि 2.3 days before the onset of symptom में आदमी ने मैक्सिमम are not दिखाया और उसके बाद वो तेजी से गिर गया। तो इसका मतलब 7 दिनों के बाद पेशेंट्स द्वारा दूसरों को संक्रमित करने की संभावना कम है, तो उन्हें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाए, उससे मेडिकल फ्रेटर्निटी पे लोड कम हो जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? ये है पूरी कहानी। तो फिर इसका मतलब कि एसिम्टोमेटिक लोगों की टेस्टिंग करनी पड़ेगी। एग्जैक्टली यही भारत का समाधान होने वाला है। अब हमें बताया गया रोज 1 लाख टेस्ट हो रहे हैं, बढ़ा के 2 लाख करेंगे, कुछ भी नहीं है भारत के लिए रोज के 1 लाख और 2 लाख टेस्ट। I mean, ये तो ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर है। हमें लगता है कि भारत सरकार को इस चीज को ऑलमोस्ट 40, 50, 60, 70 गुना बढ़ाने की जरूरत है। उसके बिना कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगा लोगों में, और कॉन्फिडेंस नहीं आएगा तो इकोनॉमिक मूवमेंट नहीं आएगा। बहुत सीधी सी बात है यार। हमारा अगला सवाल नोट करें, what has the latest research about infectivity in asymptomatic patients of Covid revealed? प्यारे दोस्तों, membership हमारी यूट्यूब पर लाइव है। 1 जून भी बहुत करीब आ गया है। 1 जून से CA Booster प्रीमियम के हमारे सेपरेट सेशन यूट्यूब में शुरू हो जाएंगे। ये सीजन हमारा कंप्लीट हो जाएगा सेशन 60 पर। उसके बाद यूट्यूब पर आपके लिए तपस्या की सीरीज है, डेली नॉलेज सीरीज और क्विक अपडेट्स के बिल्कुल नए सेट ऑफ वीडियोस आने शुरू हो जाएंगे। लेकिन CA Booster प्रीमियम हमारा, ये मैं 60 तक पूरी कराऊंगा, भले ही कुछ दिन जून के इस पे चलते रहें। CA Booster प्रीमियम 1 जून से हमारा membership में शुरू हो जाएगा। अभी हमने दूसरे बहुत सारे बोनस रिलीज कर दिए, बड़ा मजा आ रहा है। आज के आज ज्वाइन कर लें दोस्तों, बड़ी नॉमिनल फीस है और ये कंटिन्यूअसली मंथ आफ्टर मंथ आपको इतना बढ़िया कंटेंट मैं दूंगा, आपको बहुत बहुत मजा आएगा। So go ahead and learn with us and give all your support. Thank you so much.
हमारे PT's IAS Academy के कोर्सेज बेहद पसंद किए जा रहे हैं। जानकारी लें, टीम से संपर्क करें। 360 डिग्री फुल सपोर्ट वाला कोर्स है, आगे बढ़ के एनरोल कीजिए। Thank you, thank you, thank you. दोस्तों, आईएलओ को शिकायत कर दी भारत के ट्रेड यूनियंस ने कि ये भारत के राज्य क्या कर रहे हैं भैया, ये तो सारे हमारे सारे के सारे लेबर लॉ को सस्पेंड कर दिया है। तो आईएलओ ने ये बोला है कि हाँ, हम ये शिकायत को नोट करते हैं, हमने भारत सरकार को लिख दिया है कि please explain how you can bypass your international commitments given to ILO convention. देखिए दोस्तों, भारत ने दुनिया भर के नाना प्रकार के कन्वेंशनों पर हस्ताक्षर किए हुए हैं, वो कमिटमेंट होते हैं। <laughs> आप ऐसे एकदम से उसको रातों रात बाईपास थोड़े ना कर सकते हैं, भले ही आप संविधान को बाईपास कर जाओ। मुझे कई बार लगता है हमारे कुछ बड़े स्टेट लेवल के पॉलिटिशियंस, उनको कोई जाके बताओ कि दिल्ली में किताब रखी है, उस पर थोड़ी धूल जमा हो गई है, वो निकालनी पड़ेगी, कॉन्स्टिट्यूशन नाम है उसका, उसमें चैप्टर है चैप्टर नंबर थ्री, उसमें मौलिक अधिकार दिए हैं, वो थोड़े एक बार पढ़े दादा, उनको आप बाईपास कर नहीं सकते। वो सुप्रीम कोर्ट पकड़ लेता है, नहीं तो अभी आजकल थोड़ा कम पकड़ रहा है लेकिन अल्टीमेटली पकड़ता है। ये कोई बताओ यार जाके उनको। एनीवे, तो आईएलओ ने बड़े डीप कंसर्न्स बताए हैं, जिसका असर ये हुआ है कि आज हमारे मिनिस्टर ऑफ लेबर आदरणीय गंगवार साहब ने ये बोल दिया है कि केंद्र सरकार इस तरह के लेबर लॉ सस्पेंशन के साथ खड़ी नहीं है। तो वो सारी स्कीम वैसी खत्म हो गई। बात समझ में आ गई आपको? This is what it means. उसका और क्या मतलब है? तो हमारा आपने तप में जो सेशन देखा, अब उसके साथ आप लिंक करके सब कुछ समझ लो, हमने वहां क्या क्या बताया था। तो ये एक बात है। और इनका 2021 में जून कॉन्फ्रेंस में इस पे चर्चा होगी। सब कुछ एक साल आगे चला गया, जैसे टोक्यो ओलंपिक चला गया, वैसे वो तो नहीं हो पाएगा अगले साल भी। और अभी दो करोड़ लोग जॉब्स में वापस आए जैसे जैसे डी lockdown हुआ, ये दूसरी खबर है। उसके अलावा अब ऑफिशियल जॉब सर्वे, आपको पीएलएफएस याद है दोस्तों, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे भारत सरकार लेकर आई थी और उसी का अगला अंक आ रहा है, द नेक्स्ट इशू, उसमें ये रिवर्स माइग्रेशन के नंबर ऐड करने वाले हैं। दोस्तों अब भारत सरकार को एक बात समझ आ गई है और हमारे कॉर्पोरेट्स को भी। Crores and crores of our sisters and brothers, the migrants in our cities who were <laughs> considered as the invisible folks, कि वो तो चुपचाप काम करते हैं, उनकी कोई मांगे थोड़े ना, the nowhere children, neither here nor there, वो वापस चले गए। और वो छह सात आठ नौ दस महीने आने का उनका अब कोई इरादा नहीं है, ना उनकी परिस्थिति आने की। तो बड़े शहर चलेंगे कैसे? ये एक सवाल है जिसका जवाब मैं ढूंढ रहा हूं, अभी तो मुझे मिला नहीं, आपको मिले तो शेयर करें, बताएं हमें। We are going to see a vacuum in the labor market because of which wages will go up. Plus government's MNREGA allocations will need to drastically go up. अगर आपने जियों द्रेस के लेटेस्ट आर्टिकल्स पढ़े हैं, जिनकी सलाह पर यूपीए सरकार मनरेगा एक्चुअली ओरिजिनली लाई थी एनएसी वगैरह में, उन्होंने कहा है कि अब मनरेगा का मैसिव एक्सपेंशन जरूरी है अगर ग्रामीण क्षेत्रों में आपको भुखमरी की स्थिति से बचना है तो।
एक्चुअली अगर मनरेगा को फार्म ओरिएंटेड कर दिया जाए तो उसके डबल बेनिफिट हो सकते हैं, वेजेस और जॉब तो जनरेट होंगे ही, उसके अलावा हमारे किसानों का बहुत जबरदस्त फायदा हो सकता है। तो वो सब इवॉल्विंग इश्यूज हैं। तो हमारा अगला सवाल नोट करें दोस्तों, what are going to be the deleterious consequences of the reverse migration seen in India. अब ये टिड्डियों के दलों का नया नाटक शुरू हो गया है, समझ में आया? यहां पर एक ही गाना याद आता है, ए जमाने तू कर ले सितम पे सितम, जिनको मिलना है वो मिल के रहेंगे। प्यारे दोस्तों, गाना गाते समय मुझे गॉगल की जरूरत पड़ती है। बेसिकली मैं कह रहा हूं कि ए जमाने तू कर ले कितने भी सितम, जिनको जिंदगी में जीना और आगे बढ़ना है वो तो जीते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि एक तो pandemic, ऊपर से ये टिड्डी दल, मतलब एक के पीछे एक के पीछे एक लगा हुआ। इसीलिए मैंने आज का बाबा जी का संदेश जो दिया था आपको वो ये था कि भैया खिलखिलाते रहिए, हंसते रहिए, क्योंकि समस्याएं तो अभी 2020 में एक के पीछे एक लगी हुई हैं। एनीवे प्यारे दोस्तों, ये जो डेजर्ट Locusts होता है, शिस्टोसर्का ग्रिगेरिया, ये है वो भाई साहब, करोड़ों अरबों की तादाद में ये मल्टीप्लाई होते हैं। सामान्यतः जब ये अकेले होते हैं तो किसी को नुकसान नहीं देते हैं, लेकिन जैसे ही करोड़ों के समूह में आए कि यहां वहां दौड़ने लगते हैं, 150 किलोमीटर प्रतिदिन जाते हैं और जो सामने आया उसको खा डालते हैं। समझ में आया? और ये इनके कुछ जेनेटिक ट्रांसफॉर्मेशन से अचानक से ग्रिगेरियसनेस आ जाती है। अब ये हमारे शहरों में दिखाई देने लग गए, जैसे कि जयपुर में, जैसे कि मध्य प्रदेश के कुछ शहर, जैसे कि विदर्भ में डर है। वो इसलिए है क्योंकि ये जो पाकिस्तान की तरफ से आ रहे हैं तो अब वहां सब खेत खाली हैं, कटाई हो चुकी है, तो कुछ खाने को ही नहीं है, तो ये बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, और हवाएं तेज चल रही हैं इस दिशा में, तो शहरों में पहुंच गए, पेड़ों से चिपक गए, जो सामने आ रहा है चट कर रहे हैं। गनीमत ये कंक्रीट नहीं खाते, नहीं तो हमारे घर भी चट कर जाते, इतनी मात्रा में होते हैं। अब आप ध्यान से नीचे जो मैंने पॉइंट लिखा है उसमें कॉज इफेक्ट पढ़िएगा दोस्तों। विंड्स आर स्ट्रांग और ये प्री मानसून है तो ये ब्रीडिंग के लिए आए हैं, मतलब खतरा ये है कि इनके अरबों अंडे जुलाई अगस्त में उसमें से बच्चे निकलेंगे, वो तो सारी फसल खा जाएंगे। इसीलिए हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने मीटिंग लेकर स्पेशल पेस्टिसाइड और ड्रोन से इनको मारने का आदेश दिया है। ये कहानी शुरू कहां से हुई दो साल पहले, आपको बहुत आश्चर्य होगा, कहानी सुनो। साइक्लोनिक स्टॉर्म्स आए थे दो, मेकुनी और लुबान, येमेन और ओमान में आए थे दो साल पहले। उसकी वजह से रेगिस्तान में बन गई झीलें, उससे इनकी ब्रीडिंग भयंकर हो गई, उससे इन्होंने पूर्वी अफ्रीका, सूडान, इथियोपिया पे हमला किया, वहां से ये पहुंच गए ईरान और पाकिस्तान, और वहां से आ गए भारत। अब आप देखिए क्या कॉज और इफेक्ट की चेन चल रही है। मतलब वो दो साइक्लोनिक स्टॉर्म्स नहीं आए होते तो ये पूरी कॉजल चेन बनती नहीं। लेकिन अब असली खतरा यह है कि ये आ तो गए हैं। Real threat is when they breed and multiply during monsoon, उस वक्त ये पूरी फसल को साफ कर देंगे। अब खरीफ की बुवाई का सीजन आ जाएगा, तो इसलिए स्पेशल इंसेक्टिसाइड्स यूज होंगे। तो दोस्तों काफी चिंताजनक परिस्थिति है।
ये शिस्टोसर्का ग्रिगेरिया की वजह से सारी जानकारी हमने दी है। हमारा अगला सवाल नोट करेंगे। Explain the cause and effect change behind the chain behind the 2020 locust attacks in India. Non MSMEs को भी भारत सरकार ने बोला है कि यार ये 3 लाख करोड़ की गारंटी में तुम भी शामिल हो। होटल इंडस्ट्री, रेस्टोरेंट इंडस्ट्री, इन सब ने क्या शिकायत की थी कि भाई आपने होटलों के लिए, रेस्टोरेंट के लिए, सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए कुछ बोला ही नहीं, हमारे यहाँ करोड़ों लोग काम करते हैं, हम तो डूब जाएंगे, मर जाएंगे। तो सरकार ने कहा कि ये जो 3 लाख करोड़ की गारंटीड आपको क्रेडिट दी जा रही है, आप इसमें कवर्ड हो। लेकिन सरकार ने जो एक बात नहीं बोली, जिसने इसके पहले लोन नहीं लिया है, जो अभी तक कुछ हिस्सा चुकाया नहीं, वो ऑटोमेटिकली बाहर है। केवल वो लोग कवर्ड हैं जिनका कोई लोन आउटस्टैंडिंग है, उसका अप टू 20%। तो दोस्तों उनका क्या होगा जिनका कोई लोन ही आउटस्टैंडिंग नहीं है? अभी उनके लिए कुछ भी नहीं है। इसीलिए क्लास की शुरुआत में हमने आपको वो इन्फोग्राफिक दिखाया था डिमांड जनरेशन का। तो रिटेल बिजनेस से सरकार बोल रही है कि भाई हम मदद करेंगे क्योंकि हम जानते हैं आपके फिक्स एक्सपेंसेस हैं और आप डूब जाओगे अदरवाइज। लोन सारे सोवरेन गारंटी से बैक्ड है, national credit guarantee trustee company, और इसलिए सरकार कह रही है बैंकों को कि आगे बढ़ो, बिंदास बनो और लोन्स दो। Capital needs of banks won't change, क्योंकि ये तो सोवरेन गारंटी है, तो रिस्क परसेप्शन जीरो है इस चीज का। तो प्यारे दोस्तों इससे होगा ये कि सरकार चाहती है 3 लाख करोड़ का डेट जाए, लेकिन एक्सपर्ट्स अब ये कह रहे हैं कि लोन लेगा कौन, क्योंकि डिमांड ही नहीं दिख रही है। तो सरकार कृपया डिमांड की तरफ ध्यान दे, अदरवाइज एक क्वार्टर और ऐसे ही निकल जाएगा। अगला सवाल नोट करेंगे दोस्तों, why will the capital requirements of Indian banks not rise due to the 3 lakh crore credit line? अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है तो मिशन पीटी को कंट्रीब्यूट कीजिएगा। P T education dot com slash contribute, link नीचे कमेंट्स में भी है। अब ये चाइना के साथ जो पूरा झगड़ा चल रहा है दोस्तों हमारे लद्दाख क्षेत्र में, यानी कि अक्सई चीन क्षेत्र में, और उसके अलावा सिक्किम में, वहां थोड़ा बहुत है लेकिन ऊपर थोड़ा ज्यादा है। इस पर मैं कल एक विस्तृत सेशन लाऊंगा, माइक्रो लेवल पर सब आपको पढ़ा दूंगा। वो सेशन तपस्या नंबर 49 आप मिस मत कीजिएगा दोस्तों। बेसिक झगड़ा है हमारा ये सड़क, जब से हमारी D S D B O road बनी है तब से चाइना के होश उड़े हुए हैं। भारत ने Darbuk Shyok DBO road, Daulat Beg Oldi road जब से बनाई है, Darbuk Shyok Daulat Beg Oldi road, D S D B O road 250 kilometre का वो रोड ऊपर दिख रहा है। तो चाइना का यह कहना है कि तुमने ये रोड कैसे बना लिया? नहीं मतलब क्या कुछ भी बोलोगे? अपने घर में हम क्या कर रहे हैं तेरे को क्या मतलब है? लेकिन नहीं, चाइना को भारी मतलब है। चाइना कहता है तुमने ये बना कैसे लिया, और नेचुरली वो ऐसा तो बोलेगा नहीं, तो वो कहता है तुमने मेरे, I mean you have built it in my region, तुमने मेरे इलाके में बनाया, which is absolutely a lie. उस वजह से भड़क कर चीन का अचानक से एग्रेशन यहां दिख रहा है, जिस वजह से प्रधानमंत्री को रिव्यू मीटिंग्स लेनी पड़ रही हैं।
अब जो इनसाइडर खबर समझ में आती है वो क्या है कि चीन का एग्रेशन इसकी वजह से तो है ही कि पूरे एलएसी को अनस्टेबल रखो ताकि भारत के साथ बार्गेनिंग पावर अच्छी रहे, और जब भी होगा एलएसी का सेटलमेंट तो हम बहुत सारी चीजों पे भारत से बहुत कुछ ले लेंगे। कोविड का गुस्सा भी है, प्लस अमेरिका का एग्रेशन भी है, प्लस भारत को एक संदेश भी है कि तुम अमेरिका के कितने भी करीब हो जाओ, तुमको एलएसी पे तंग करने का तो हम ही ने ठेका लिया है। बहुत सारी कॉम्प्लेक्स चीजें मिक्स होके चल रही हैं और यह है कहानी पूरी की पूरी एलएसी के स्टैंड ऑफ की। बेसिकली गालवान क्षेत्र में ये चीन घुस रहा है और आपको पता ही है जो लेक है पांगोंग सो, उसकी आठ फिंगर वाले आठ माउंटेन में चीन बीच में चौथे माउंटेन पर आकर फिजिकली स्कर्मिशेस भारत के साथ कर रहा है। तो ये ठीक नहीं है, अल्टीमेटली ये बिगड़ेगी नहीं, दोनों पक्ष अपनी अपनी जगह वापस लौट जाएंगे, लेकिन इस बार ये बहुत लंबा चल गया। तो दोस्तों कल हम आपको ये पढ़ाएंगे, आज एक बेसिक क्वेश्चन दे देते हैं। Explain the basic motivations of China in trying to raise the temperature along the LAC line of actual control. Pranshul Mishra Uttarakhand से और शाह आलम प्रयागराज से बहुत प्यारे प्यारे Testimonial लिखते हैं। तो प्रांशुल जी कहते हैं कि बहुत समय से मैं आपके सेशंस देख रहा हूं और मुझे चीज़ों को देखने का, समझने का एक नया अंदाज मिला है, एक नया नज़रिया मिला है, जिससे मुझे काफ़ी लाभ हुआ है। तो thank you very much, आपको बहुत अच्छा लगा। आप अलग-अलग लेवल के, अ, competitive exams की भी तैयारी कर रहे हैं, प्रांशुल ने कहा है। दोस्तों ये सारे Testimonials आप लोगों के लाने के पीछे, आप लोगों के लिए लाने के पीछे हमारा जो एक बेसिक मकसद होता है वो ये कि आप अपने ही जैसे प्यारे प्यारे बच्चों के बारे में जानें और ये समझें कि सबके अपने अपने संघर्ष हैं, सब अपने अपने लेवल पर तैयारी कर रहे हैं, कोई पास हो रहा है, कोई नहीं हो रहा है, कोई फिर से कोशिश कर रहा है, लेकिन अल्टीमेटली सब लगे हुए हैं, कोई भी मैदान छोड़ के भाग नहीं रहा है, सब पढ़ रहे हैं। बस हम ये चाहते हैं कि ये एक जज्बे के साथ आप चीज़ों को समझें, आप चीज़ों को देखें और एक दूसरे से मोटिवेशन लें और आप भी Testimonial लिखते चलें। तो वो लिंक हमने आपको Testimonial की दे ही दी है, तो ज़रूर ज़रूर और Testimonial अच्छी गति से आने दें। शाह आलम हमारे साथ प्रयागराज से जुड़े हुए हैं। प्यारे दोस्तों आपको ईद मुबारक। थोड़ा हम लेट हो गए आपका Testimonial लेने में। आप पढ़ रहे हैं और सब चीज़ों को देख रहे हैं और आपको डोनाल्ड Trump की मिमिक्री भी अच्छी लग रही है। I'm not anyone to be mimicked, sir. What do you think? Some kind of a joke? No, sir. I'm not gonna lie. Not at all. तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं शाह आलम जी, आप सफल हों जीवन में, आशीर्वाद है। अमेरिका ने ब्राजील से आने वाला ट्रैवल पूरी तरह से फिलहाल रोक दिया है, क्योंकि अमेरिका और ब्राजील में कंपटीशन चल रही है कि आगे कौन जाएगा। अमेरिका के हो गए सोलह लाख केस, ब्राजील के हो गए पौने चार लाख केस, और वहां जेयर बोल्सोनारो के समर्थक बोल रहे हैं गोली मार दो हर जज को। Can you believe it? मतलब वो पूरा अनकंट्रोल्ड हो गया मामला दादा ब्राजील में तो, कि जो भी आदमी बोल्सोनारो के खिलाफ बोलेगा, बोल्सोनारिस जो उनसे जुड़े हुए लोग हैं नरिस्ताद, वो बोल रहे हैं गोली से उड़ा दो सबको। अरे बाप रे। तो अभी फिलहाल अमेरिका ने चाइना वाली गलती अपनी समझकर ब्राजील से आने वाली सभी अभी ट्रैवल पर अलग-अलग तरीके से बैन लगाया, which is actually a fine move, otherwise ये और फैलेगा। तो प्यारे दोस्तों, हमारा अगला सवाल नोट करें, why has Brazil suddenly lost its handle on the COVID-19 crisis? अब क्योंकि बिजनेसेस ठप पड़े हुए हैं तो भारत सरकार ने इस साल जो न्यूनतम वेज हाइक होती है वो रोक दी है। इस साल 2020-21 में भारत के 30% तक वर्कफोर्स को जो एक मिनिमम वेज की हाइक मिलती थी वो नहीं मिलेगी। कंपनियां और सरकार 7,500 करोड़ तक इसमें बचाएगी। हर साल ये 500 रुपए बढ़ती थी। अब ये ठीक है, ये एक ऑपरेशनल एडमिनिस्ट्रेटिव मूव है, लेकिन अल्टीमेटली डिमांड क्रिएशन में इसका रोल होता था। तो ये क्या एक स्ट्रेटेजिक कॉल है बेसिकली, और सरकार फिलहाल मिनिमम वेज हाइक नहीं करने के मूड में है। हमारा अगला सवाल नोट करेंगे, इस सब का मनरेगा पर भी असर आता है। हालांकि मनरेगा के सेंट्रली मैंडेटेड वेजेस और स्टेट लेवल वेजेस में हमेशा मिनिमम वेज से ये नीचे ही चलते हैं, तो वो सरकार ही खुद के कानून को हमेशा मनरेगा में तोड़ते आई है। अब सरकार को कौन सरकाएगा? तो अगला सवाल नोट करें दोस्तों, what is the concept of minimum wages in India? ये हैं कोविड के ट्रुथ, हम आपको हमेशा बताते आए। अब आप एक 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 चीज देखते चलिए कैसे रोज एक एक बात सच साबित हो रही है। तो ध्यान रखना, दिसंबर 2021 तक हमें एक दूसरे को बचाना है भैया, ध्यान से। दोस्तों, I hope that you are going to take the membership. Month on month आपको इतना शानदार कंटेंट मिलेगा। 1 जून से हमारा बूस्टर प्रीमियम शुरू होगा। तपस्या में कल सेशन 49 में चीन, नेपाल, भारत पढ़ना मत भूलिएगा। और ये 500 पेज का पीडीएफ है। जो लोग हमारे साथ डाइजेस्ट में जुड़े हैं उनको लगातार सुपर कंटेंट ईमेल से जा रहा है, तो आप भी जरूर जुड़ें। आज के लिए इतना ही दोस्तों। कैसा लगा सेशन बताएं, लाइक करें, शेयर करें। कल मिलेंगे सेशन 51 के साथ। नमस्ते, जय हिंद।